Hi, this is Adittee and welcome to my channel. खस्ते और हल्के Shankarpale I think सबके फेवरेट होते हैं। uh, मेरे घर में भी मेरे बच्चों के फेवरेट हैं ये। आज जो है हम मीठे और खारे बहुत ही खस्ता और आसान रेसिपी से Shankarpale बनाएंगे। I hope आपको ये अच्छा लगे। Thank you so much. आइए तो पहले हम नमकीन वाले Shankarpale बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी और खस्ता बनते हैं। इसके लिए एक बोल में 1.5 cup maida लें, उसमें 1/4 cup, एक चौथाई कप गरम घी डालेंगे। घी को जो है गैस पे अच्छे से गरम करें और मैदे में जो है गरम घी ही डलेगा। अगर हाथ जलता है तो चमचे या फोर्क से पहले घी को मैदे में मिक्स करें। इसको जो है हम मोन लगाना बोलते हैं। गरम घी जब मैदे में मिक्स होता है तो ये प्रोसीजर जो है बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसके कारण जो है हमारे Shankarpale बहुत ही खस्ता बनते हैं और तलते वक्त तेल भी बहुत कम पीते हैं। दोनों हाथों से जो है मैदे और घी को इकट्ठा रख रब करें ताकि अच्छे से घी और maida मिक्स हो जाए। जब आप इसको मिक्स करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि maida और आटा जो है अच्छे से बाइंड हो रहा है। इसका मतलब है कि आपका मोन ठीक से लगा है। उसमें फिर हम ऐड करेंगे 1 tbsp salt और 1/4 tbsp ajwain. आप इसमें कुटी हुई काली मिर्च, सौंफ या लाल मिर्च भी डाल सकते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से। नमक भी टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर इसमें ऐड करेंगे 1/4 cup दूध। ये दूध जो है रूम टेम्परेचर का है, ना गर्म है ना ठंडा है। अगर आप ये मेजरमेंट्स फॉलो करोगे तो आपको एग्जैक्ट क्वांटिटी में ही सब मिलेगा। इसमें आपको और दूध डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एग्जैक्टली 1/4 cup दूध में ये आटा जो है बहुत अच्छे से इकट्ठा होके गुन जाता है। तो आटे को जो है आप अच्छे से 3-4 मिनट के लिए गूनें। इससे जो है हमारे Shankarpale जो है लाटने में भी आसानी होगी और खस्ता भी बहुत बनेंगी। 4-5 मिनट के बाद जो है आटा ऐसा हो जाएगा। आटा बहुत सॉफ्ट भी नहीं है और बहुत हार्ड भी नहीं है। आटे को जो है आप एक बॉल की शेप में बनाएं और उसको जो है एग्जैक्टली 2 घंटे के लिए ढक के रखें। 2 घंटे के बाद जो है हम ये Shankarpale को तलने के लिए लेंगे। आटे को जो है आप 3 गोलों में बांट लें। अच्छे से उसको बेल चकले पे आप बेलें। ना ये ज़्यादा पतली roti होगी ना ये मोटी roti होगी। जैसे हम एक मेथी का पराठा जैसे हम बनाते हैं, बहुत पतला भी नहीं और बहुत मोटा भी नहीं, उस हिसाब से हम इसकी थिकनेस रखेंगे।
आपको चाहिए तो आप पिज़्ज़ा कटर या छुरी के साथ कट कर सकते हैं। तेल को जो है आप थोड़ा सा गैस पे पहले ही गरम हाई फ्लेम पे गरम करके फिर सिम पे रखें। उतने टाइम में जो है आपके Shankarpale जो हैं बेल के कट के तैयार हो जाएंगे। आपके जब सब Shankarpale कट के तैयार हो जाएंगे, उसके बाद जो है सिम गैस पे जो है आप ये शंकरपालों को गरम तेल में बहुत केयरफुली डालें और उनको हम फ्राई करने के लिए ले लेंगे। एक एक करके जो है धीरे धीरे सारे Shankarpale आप कढ़ाई में डालें। कढ़ाई को जो है ज़्यादा ओवर क्राउड नहीं करना है। हल्के हाथ से जो है इनको कढ़ाई में घुमाएं। बहुत अच्छे से जो है ये Shankarpale जो हैं फूक के you know छोटी छोटी पूरियों जैसे जो है अच्छे से फूल के जो है ऊपर आ जाएंगे। इसके बाद जो है आप चाहिए तो गैस बढ़ा सकते हैं। मैं इनको सिम गैस पे ही, टाइम लगता है, लेकिन मैं इनको सिम गैस पे ही तलती हूँ ताकि बहुत खस्ता भी होते हैं और अंदर तक पक जाते हैं, कच्चे नहीं रहते हैं। एक बार जो है ये लाइट पिंक कलर के हो जाएंगे, आप उसके बाद गैस को बढ़ा के उनको जो है अच्छा ब्राउन कलर होने तक तल सकते हैं। यहाँ पे जो है अब हमारे खारे Shankarpale तैयार हैं। काफ़ी अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इनको अब मैं कढ़ाई से निकाल के एक ओपन प्लेट पे रखूँगी ताकि वो अच्छे से ठंडे हो जाएं। आइए देखते हैं मीठे वाले Shankarpale का जो आटा है उसकी तैयारी कैसे करनी है। इंग्रेडिएंट्स सेम है, बेसिक इंग्रेडिएंट्स जो है वन एंड हाफ कप हम maida लेंगे। उसमें जो है हम वन फोर्थ कप पिघला हुआ गरम घी डालेंगे। घी को जो है आप पहले उंगली से चेक कर लें, अगर घी बहुत गर्म है तो चमचे या फोक से आप उसको मिक्स करें। आटे और घी को अच्छे से मिक्स करें ताकि घी अच्छे से आटे में कंबाइन हो जाए। इसको हम मोन लगाना कहते हैं। जब आप आटे को दबाएंगे तो उसका बॉल तैयार होगा, which means कि आपका मोन जो है बहुत अच्छे से लग गया है। उसके बाद जो है हम वन फोर्थ कप दूध है, यहाँ पे मैंने रूम टेम्परेचर वाला दूध लिया है। दूध और पिसी हुई शक्कर, शक्कर भी वन फोर्थ कप ही है। इन दोनों चीज़ों को जो है हम अच्छे से कंबाइन करके चमचे से जो है मिक्स करेंगे ताकि कोई लम्प्स नहीं है। इसको हम हमारे आटे में ऐड करेंगे और आटे को जो है अच्छे से तीन या चार मिनट तक हम मल के ले लेंगे। अगर आप एग्जैक्टली यही मेजरमेंट्स जो है फॉलो करते हैं तो आपको बिल्कुल भी एक्स्ट्रा दूध नहीं लगेगा आटा गूंदने के लिए। इतने ही दूध में जो है आपको अच्छे से आटा गूंद के लेना है। आटे को जो है हम फिर दो घंटे के लिए कवर करके रखेंगे। दो घंटे के बाद जो है हम इसकी Shankarpale बनाएंगे। ये आटे को जो है दो घंटे से ज़्यादा नहीं रखना है, दो घंटे के अंदर ही जो है इसको हमने तल के लेना है। जितना हमने आटा भिगोया है उससे जो है हम इसकी तीन लोइयाँ, तीन पेड़े जो है वो बनाएंगे। और नॉर्मल जैसे हमने नमक वाले शंकरपालों को आ, की जो roti बनाई थी उस हिसाब से जो है इनको भी बेल के वैसे ही roti बना के कट करके fry करने के लिए लेंगे। यहाँ जो है हमारे मीठे वाले Shankarpale भी तैयार हो गए हैं। फर्स्ट बैच हमारा रेडी है। कितना अच्छा ब्यूटीफुल गोल्डन ब्राउन कलर आया है। आ, सिम गैस पे तल के फिर मैंने थोड़े टाइम के लिए गैस हाई किया था। बहुत ही खस्ता बने हैं और तेल बिल्कुल भी ये नहीं पीते हैं because हमारा मोन जो था हमने बहुत अच्छे से लगाया था। बहुत आसान रेसिपी है और सच में बहुत melt in your mouth Shankarpale बनते हैं। प्लीज़ ट्राई करें and let me know comment box में आपको कैसा लगा। I wish you and your family a very very happy Diwali. Thank you so much for watching.